देश का आम बजट 23 जुलाई को पेश होने वाला है। मंगलवार को इस बजट प्रक्रिया से जुड़ी एक ऐतिहासिक परंपरा हलवा सेरेमनी भी पूरी कर ली गई। वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण ने नॉर्थ ब्लॉक में अपने हाथों से अधिकारियों को हलवा बांटा। हलवा सेरेमनी के बाद बजट डॉक्यूमेंट की प्रिंटिंग शुरू होती है और इसी के साथ वित्त मंत्रालय के भीतर कड़े लॉकडाउन की शुरुआत भी हो जाती है। इस दौरान बजट प्रक्रिया में शामिल किसी भी अधिकारी को संसद में बजट पेश होने तक मंत्रालय छोड़ने की अनुमति नहीं होती। बजट की हर एक प्रक्रिया के पीछे कोई ना कोई ऐतिहासिक कारण या तथ्य जरूर होता है। ऐसी ही एक कहानी वित्त मंत्रालय में लगने वाले इस कड़े लॉकडाउन की भी है। अब एक सवाल आपके भी मन में जरूर आया होगा कि आखिर बजट से पहले इतनी सख्ती और इतने सीक्रेट तरीके से इसकी तैयारी क्यों होती है? तो इसके पीछे का कारण ये है कि हमारे देश का आम बजट एक नहीं बल्कि दो-दो बार लीक हुआ है। जी हाँ, तो आइए पहले जानते हैं कि देश का आम बजट कब कब लीक हुआ। आज़ाद भारत का पहला बजट सन 1947 से सन 1948 के बीच केंद्रीय वित्त मंत्री सर आर के शनमुखम चेट्टी ने पेश किया था। इसे पेश करने से पहले ब्रिटेन के राजकोष के चांसलर ह्यूग डाल्टन ने एक पत्रकार को बजट में लगाए जाने वाले टैक्स में बदलाव के बारे में बता दिया था। बस फिर क्या था, ये जानकारी संसद में बजट पेश होने से पहले ही छप गई और सबके सामने आ गई। इसके बाद भारी हंगामा हुआ, जिसके बाद डाल्टन को इस्तीफा तक देना पड़ा। तो ये तो था पहला वाकया जब बजट लीक हुआ, लेकिन इसके दो साल बाद ही 1950 में आम बजट एक बार फिर से लीक हो गया। तब इस बजट का कुछ हिस्सा लीक हुआ था। 1950 में केंद्रीय बजट दस्तावेज राष्ट्रपति भवन प्रेस से प्रिंटिंग के दौरान लीक हो गए थे। तब बजट डॉक्यूमेंट की प्रिंटिंग राष्ट्रपति भवन प्रेस में ही होती थी। इस लीक का अंजाम ये हुआ कि उस समय के वित्त मंत्री जॉन मथाई पर शक्तिशाली लोगों के हितों की सेवा करने का आरोप लगाया गया और उन्होंने बजट पेश करने के तुरंत बाद ही अपने पद से इस्तीफा भी दे दिया। तब ये भी आरोप लगे थे कि पूर्व योजना आयोग पर शक्तिशाली लोगों का कब्जा हो गया है। 347.5 करोड़ रुपए के रेवेन्यू और 337.88 करोड़ रुपए के खर्च के साथ 1950 का बजट सरप्लस हासिल करने वाला पहला बजट था। इस लीक को देखते हुए एक बड़ा फैसला ये भी लिया गया कि बजट प्रिंटिंग का काम राष्ट्रपति भवन से मिंटो रोड पर एक फुल प्रूफ सिक्योरिटी वाली व्यवस्था पर ट्रांसफर कर दिया गया। हालांकि बाद में 1980 में बजट प्रिंटिंग का पूरा प्रोसेस फिर से नॉर्थ ब्लॉक के बेसमेंट में ही शुरू हो गया और आज भी इसकी प्रिंटिंग इसी बेसमेंट में कड़ी सुरक्षा के बीच होती है। पिछले कुछ सालों में ज़्यादा से ज़्यादा सुरक्षा और गोपनीयता को बनाए रखने पर फोकस के साथ बजट प्रिंटिंग प्रोसेस भी काफ़ी डेवलप हो चुका है। बजट प्रिंटिंग कितनी कड़ी सुरक्षा में होती है, इसका अंदाज़ा आप इसी से लगा सकते हैं कि बजट बनाने में शामिल अधिकारियों को इस लॉक इन पीरियड के दौरान फ़ोन तक का इस्तेमाल करने की परमिशन नहीं होती और जब तक वित्त मंत्री लोकसभा में बजट पेश नहीं कर देता तब तक ये अधिकारी वित्त मंत्रालय से बाहर भी नहीं जा सकते। तो आज के इस वीडियो में इतना ही। बाकी तमाम बड़ी खबरों के लिए जुड़े रहिए Moneycontrol Hindi के साथ। आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, Facebook पेज को लाइक करें और अब व्हाट्सएप के जरिए भी आप हमसे जुड़ सकते हैं। व्हाट्सएप चैनल का लिंक आपको कमेंट बॉक्स में मिल जाएगा। तब तक के लिए धन्यवाद।